विद्यार्थियों गुड मॉर्निंग। आज विद्यार्थियों कुछ haryana के बारे में जो बेसिक बातें हैं उसको करेंगे कि भी haryana कब बना। फर्स्ट नवंबर 1966 को इस दिन बना विद्यार्थियों, ठीक है। अब ये है कि भी haryana की जो साउथ, नॉर्थ और साउथ बाउंड्री कहां से कहां तक है इसके बारे में, ठीक है। ये ध्यान रखो कि भाई शाहपुर, दोहा, चौटाला और विद्यार्थियों ताजेवाला, ये इसकी बाउंड्री विद्यार्थियों, ठीक है। जो इसके साउथ का जो बिल्कुल स्थान है, जो लास्ट वो दोहा गांव है, पश्चिम में चौटाला है, पूर्व में ताजेवाला है और नॉर्थ में शाहपुर है, ठीक है। नॉर्थ में शाहपुर है इसका। और यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसकी जो लंबाई वो है, यहाँ से यहाँ तक इसकी जो लंबाई है, ठीक है, तीन सौ तिरसठ पॉइंट इकसठ किलोमीटर। ये बच्चों यहां से लेके यहां तक तीन सौ, सॉरी, तीन सौ तिरसठ, तीन सौ तिरसठ पॉइंट इकसठ किलोमीटर, ठीक है विद्यार्थियों। और यहां से यहां तक है जो तीन सौ पचास पॉइंट इकसठ, ये गड़बड़ होगी विद्यार्थियों, ये इकतीस है, इकसठ नीचे है किलोमीटर, यहां से यहां तक विद्यार्थियों, ठीक है, तीन सौ पचास पॉइंट इकसठ किलोमीटर यहां से लेके पूर्व, पूर्व से पश्चिम तक या पश्चिम से पूर्व तक, और नॉर्थ से साउथ तक या उत्तर से दक्षिण तक तीन सौ तिरसठ पॉइंट इकसठ किलोमीटर। ये विद्यार्थियों कि भाई नॉर्थ में शाहपुर गांव है, दक्षिण में दोहा है, प-, पश्चिम में चौटाला है और पूर्व में ताजेवाला है। ये विद्यार्थियों अब इसमें जिस समय में haryana आज़ाद हुआ, सॉरी haryana अलग राज्य बना, उस समय में इसमें सात जिले थे। कितने थे बच्चों? सात जिले, ठीक है। कौन से, क्या नाम था इनका? अजगर, महक, ये नाम था बच्चों। इनका क्या नाम था? अजगर महक, ये नाम था, ठीक है। और उसके बाद जैसे ऐसे अंबाला, जैसे जींद, गैसे गुरुग्राम, पहले गुड़गांव था बच्चों ये, ठीक है। और ऐसे रोहतक, मैं से महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़, और है से हिसार, और कैसे करनाल, ठीक है विद्यार्थियों। इस प्रकार है इसका वो कि भाई नाम याद रखने के लिए अजगर महक, सात जिले उस समय में ये बने थे। आज जो फिलहाल है haryana में, आज कितने जिले हैं? बाईस जिले। सबसे जो लास्ट जिला बना वो चरखी दादरी बना था, ठीक है विद्यार्थियों, बाईस जिले। और इसमें डिवीजन कितने बच्चों? डिवीजन छह डिवीजन है, ठीक है। कितने डिवीजन है? छह डिवीजन। अगर फहक, ठीक है, अगर फहक, इसका ये नाम कर दो। जब इसका नाम हमने अजगर महक कर दिया तो इसका इसको जय हटा दो, फहक की जय में आएगा बस, ठीक है। ये प्रशासनिक जो डिवीजन है ना उसकी बात करें, ठीक है। छह डिवीजन है कि अंबाला, ठीक है, गुरुग्राम, रोहतक, फरीदाबाद, हिसार और करनाल, ये हो गए बच्चों, ठीक है ना। ये थोड़े से बस याद रखने के अजगर महक और जय हटा दो, अगर फहक, मैं की जय आएगा कि ये उस समय में उन्नीस सौ छियासठ में जिले थे ये, ये ध्यान रखियो जो सात जिले मैंने बताए। आज haryana में इक्कीस जिले हैं, सॉरी बाईस जिले हैं। सात जिले जो शुरू के ये जिले थे बच्चों, अजगर महक। डिवीजन कितने हैं? छह। दो जोड़ दिए, कौन से जोड़ दिए? जो नए आए, करनाल और फरीदाबाद।
ये जोड़ दी विद्यार्थियों दो नए, पहले चार थे। इसलिए अच्छा हुआ कि भाई प्रशासन ये जो बंटवारे किए जाते हैं, जो डिवीजन किए जाते हैं बच्चों, ये प्रशासन को स्मूथली चलाने के लिए किए जाते हैं। इससे रोजगार मिलते हैं कि पहले हम सात डीसी होते थे, आज बाईस डीसी है, ठीक है। इसलिए तो प्रशासन को स्मूथली चला जाए इसलिए होते हैं, ये होता है विद्यार्थियों, ठीक है। तो ये छह डिवीजन अगर फहक ये होगा। अब फिर उसके साथ जो है पुलिस रेंज, पुलिस रेंज और पुलिस कमिश्नर, कमिश्नरी कहाँ कहाँ पर है, ठीक है ना। गफ सफ, यहां पे पुलिस कमिश्नरी बच्चों, गप सफ, ग का मतलब फिर गुड़गांव या गुरुग्राम, एक बात बच्चों। प का मतलब पंचकुला, स का मतलब सोनीपत, सही है बच्चों, सड़क वाला से सोनीपत, और फ का मतलब फरीदाबाद, ये विद्यार्थी गप से सड़क वाला विद्यार्थी, गप सप। पुलिस कमिश्नरी चार जिलों में है, ठीक है। पुलिस रेंज कितनी है? पांच, ठीक है, पांच पुलिस रेंज है। अक्सर, अक्सर है, ठीक है ना, अक्सर याद रख के फिर है और जोड़ दो, ये ध्यान रखो। फिर वही है ऐसे अंबाला, कैसे करनाल, सह विद्यार्थी ये सह दक्षिण haryana के लिए ही है, साउथ haryana के लिए, ये ध्यान रखना बात, ठीक है ना। आर से रोहतक और विद्यार्थियों है से हिसार, ठीक है, तो बहुत ही इजी बच्चों कोशिश की मैंने कि भाई अजगर महक, और भी थे इसके छोटे जो नाम एब्रीविएशन बन सकती थी, लेकिन उसमें फिर ये नहीं जुड़ता था, यो अगर फेंक नहीं जुड़ता था। यो अजगर में जय कर दो, मैं का फेंक कर दो, एक बात होगी कि छह डिवीजन हो गए, सात उसमें जिले हो गए। ये उन्नीस सौ छियासठ के हैं, ये ध्यान रखना बात। ये डिवीजन आज के हैं, पहले चार होते थे, करनाल फरीदाबाद दो जोड़े हैं नए। ठीक है, अगर अंबाला, गुरुग्राम, रोहतक, फरीदाबाद, हिसार, करनाल। पुलिस रेंज पांच है। ठीक है, अक्सर है, है जोड़े, अक्सर में है, याद रख लो, अक्सर है। स का मतलब ये मान लो एस साउथ haryana के लिए, अंबाला, करनाल, साउथ haryana, रोहतक, हिसार। पुलिस कमिश्नरी कहाँ है? गपसप, गप सप, गुड़गांवा, पंचकुला, सोनीपत, फरीदाबाद। ठीक है विद्यार्थियों, तो सिंपल से कोशिश की है, तो उम्मीद है भाई याद करोगे अच्छी तरह और भूलोगे नहीं फिर कि भाई अजगर महक, अगर फहक, गपसप, अक्सर है। ठीक है, तो थैंक यू बच्चों।